मध्य प्रदेश की प्रमुख नीमच एवं मंदसौर मंडी के पश्चात अब उज्जैन मंडी में भी नए सोयाबीन की आवक शुरू होने लगी है। वहीं दूसरी ओर सोयाबीन के भाव को लेकर किसान एवं किसान संगठन छह हजार रुपये प्रति क्विंटल होने की मांग कर रहे हैं, लेकिन सोयाबीन के भाव अभी भी निचले स्तर पर बने हुए हैं। हालांकि किसानों के प्रदर्शन के बाद थोड़े समय के लिए सोयाबीन के भाव में हल्की तेजी नजर आई थी। वहीं उज्जैन मंडी में नया सोयाबीन तीन हजार रुपये क्विंटल तक ही बिका है। इससे किसानों में निराशा का माहौल बना हुआ है। उज्जैन मंडी में 9 सितंबर को नई सोयाबीन की आठ बोरी आवक रही। यह मंडी में सीजन का पहला सोयाबीन बताया जा रहा है। उज्जैन जिले के गोरखेड़ी के रहने वाले किसान का सोयाबीन सिर्फ तीन हजार इक्कीस रुपये प्रति क्विंटल पर बिका है। वहीं दूसरी ओर सोयाबीन के घटे दामों से परेशान किसानों को राहत देने के लिए केंद्र सरकार ने समर्थन मूल्य पर सोयाबीन की खरीद की घोषणा की है। हैरानी यह कि सबसे ज्यादा उत्पादन करने वाले राज्य मध्य प्रदेश में खरीद नहीं होगी। ऐसे में घटे दामों के खिलाफ मध्य प्रदेश के किसान लगातार आंदोलनरत हैं। केंद्र की घोषणा के अनुसार सोयाबीन की समर्थन मूल्य पर खरीदी महाराष्ट्र, तेलंगाना और कर्नाटक में की जाएगी। प्रदेश के किसान न केवल ठगा महसूस कर रहे हैं और तेलंगाना और कर्नाटक का नाम शामिल होने से हैरान भी हैं। चुनावी राजनीति को इससे जोड़ा जा रहा है। सोयाबीन का समर्थन मूल्य चार हजार आठ सौ बानवे रुपये घोषित किया गया है। बाजार में इस समय सोयाबीन के दाम चार हजार से चार हजार छह सौ रुपये क्विंटल ही हैं। सोपा के अनुसार मध्य प्रदेश में सोयाबीन का उत्पादन बीते सीजन में करीब बावन लाख टन रहा है। महाराष्ट्र में भी उत्पादन 50 लाख टन के आसपास था। सोयाबीन उत्पादन में तीसरे नंबर पर राजस्थान और फिर गुजरात, छत्तीसगढ़ व अन्य राज्य आते हैं। हैरानी यह कि केंद्र ने बड़े उत्पादक राज्यों में से सिर्फ एक राज्य महाराष्ट्र को ही खरीद सूची में रखा है। Bureau report, market times TV.